दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। दोस्तों आज हम इस video में telegram के एक नया फीचर्स के बारे में बताने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त फीचर्स है। तो आप is video के अंत तक बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, telegram पर एक अपडेट आया है जो कि 30 जनवरी 2021 को लास्ट अपडेट किया गया है। इसमें ये बताया गया है कि आप अपने whatsapp मैसेज को या फिर जो है कोई और मैसेंजर एप्लीकेशन के मैसेज को जो है telegram पर मूव कर सकते हैं। जी हाँ, आप लोगों को पता होगा कि whatsapp की मैसेज बचाने के लिए आप लोग whatsapp पर बैकअप बनाते हैं, तो अब आपको बैकअप बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस मैसेज को telegram पर काफ़ी आसानी से मूव कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम प्रैक्टिकली आपको दिखा देते हैं कि आप कैसे कर सकते हैं और यह क्या फीचर्स है। तो सबसे पहले आप जो है प्ले स्टोर से telegram एप्लीकेशन को अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद यहाँ पर telegram एप्लीकेशन को ओपन करना नहीं है। अगर आप ओपन करोगे भी तो कोई उससे से दिक्कत नहीं होगा, लेकिन मेन जो काम होगा ना वो आपको whatsapp पर अगर whatsapp के मैसेज को आप जो है मूव करना चाहते हैं telegram पर तो whatsapp ओपन करके ही करना पड़ेगा, या फिर आप जो है कोई दूसरा मैसेंजर एप्लीकेशन के मैसेज को आप मूव करना चाहते हैं telegram पर तो आपको वह मैसेंजर एप्लीकेशन को पहले ओपन करना पड़ेगा। चलिए हम आपको बता देते हैं। तो हम यहाँ पर बात कर लेते हैं whatsapp के किसी चैट के बारे में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर whatsapp का चाहे ग्रुप हो या फिर कोई पर्सनल चैट हो, आप उस मैसेज को जो है telegram में काफ़ी आसानी से मूव कर सकते हैं। यहाँ पर कोई एक चैट ले लेते हैं, जैसे यहाँ पर क्रेड वाला ले लेते हैं। तो यदि इस चैट का मैसेज हम मूव करना चाहते हैं telegram पर तो कैसे कर सकते हैं, इसके लिए ऑप्शंस मिलता है। यहाँ पर थ्री लाइन वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको मोर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। मोर वाले ऑप्शंस में जाओगे तो यहाँ पर एक्सपोर्ट चैट की ऑप्शंस मिलेगा, जो कि यहाँ पर ये ऑप्शंस पहले से था। एक्सपोर्ट चैट पर क्लिक करोगे तो पहले telegram का ऑप्शंस नहीं आता था, लेकिन अभी आप देख पाओगे कि यहाँ पर telegram का ऑप्शंस आ चुका है, ठीक है ना। पहले जो है आप whatsapp के वाया किसी चैट में मूव कर पाते थे, लेकिन अब जो है telegram का ऑप्शंस आ चुका है। जब telegram एप्लीकेशन को अपडेट करोगे तो आपको यहाँ पर जो है ऑप्शंस मिलने लगेगा। तो आप यहाँ पर सिंपल से telegram वाले ऑप्शंस पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको जो है सारा चैट दिखाया जाएगा, जो आपका telegram का चैट होगा वो दिखाया जाएगा। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जो है ऐसा नहीं कि पब्लिक चैट के साथ भी इस मैसेज को शेयर कर सकते हो या फिर उसके चैट बॉक्स में सारा मैसेज शेयर कर सकते हो। आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो भी telegram का चैट होगा ना, सिर्फ उसी को आप शेयर कर सकते हो, सेंड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर पब्लिक वाला पर देखते हैं क्लिक करके, तो आप देख सकते हैं नीचे में लिखा गया है केवल और केवल जो है आप प्राइवेट चैट में ही, प्राइवेट चैट में ही आप इस मैसेज को सेंड कर सकते हैं जो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में होगा। तो यहाँ पर डेमो करके जो हमने एक अकाउंट बनाया है, जो कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर अकाउंट बनाया नहीं है बल्कि इस नंबर को हमने कॉन्टैक्ट में ऐड किया है। तो यहाँ पर जो है पब्लिक है, नीचे में सारा जो है पब्लिक है, जो कि आप देख सकते हैं किसी पर नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर डेमो वाला पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंपोर्ट का ऑप्शन आ जाता है, जहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक करके आप सारा मैसेज को इस चैट में इंपोर्ट कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। और यहाँ पर आप लिखा हुआ भी देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है कि करेंट डे में जो है यहाँ पर मैसेज इंपोर्ट होगा, दोनों साइड मैसेज देखा जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल से इंपोर्ट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं, इस प्रकार से जो है इंपोर्टिंग चैट करके आएगा और यहाँ पर जो है डन हो चुका है, जो कि आप देख सकते हैं इंपोर्ट सक्सेसफुल हो चुका है। तो ये बहुत ही बेहतरीन फीचर्स जो है telegram की तरफ से लाया गया है, जो कि आप whatsapp की मैसेज को अगर जिस ग्रुप का मैसेज चाहते हैं उसे आप जो है telegram के किसी चैट में रख सकते हैं, या फिर जो है whatsapp के किसी चैट के मैसेज को आप telegram के किसी चैट में इंपोर्ट एक्सपोर्ट की मदद से रख सकती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा के सारा मैसेज आ चुका है, जो कि यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह मैसेज कब भेजा गया है वो भी टाइम यहाँ पर बता दिया गया है, जो कि यहाँ पर मैसेज इंपोर्ट कब हुआ है वो टाइम आपको बता दिया जाता है। जी हाँ, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक और अपडेट आया था जिसमें ये फीचर्स लाया गया था, लेकिन अभी जो है लेटेस्ट अपडेट आया है, इसमें जो है इंपोर्ट आपने कब किया है वो टाइम बताया जाएगा, और ये जो है whatsapp पर कब मैसेज भेजा गया था वो भी टाइम जो है अब पता चलने लगा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी के अभी हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया तो अभी अभी वाला जो है शो हो रहा है। इस प्रकार से आप जो है whatsapp के किसी भी चैट मैसेज को आप यहाँ पर काफ़ी आसानी से telegram के किसी एक चैट में आप रख सकते हो। तो इस video me humne आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट करके दिखा दिया, इंपोर्ट करके भी दिखा दिया कि कैसे आप whatsapp के किसी भी चैट के मैसेज को आप जो है telegram पर रख सकते हो, telegram के किसी चैट में रख सकते हो। यहाँ पर एक और डाउट मैं आप लोगों का क्लियर कर दूँ, अगर आप सोचोगे कि यहाँ पर जो है एक्सपोर्ट करने से इस चैट का मैसेज डिलीट हो जाएगा, जैसे यहाँ पर हमने यहाँ पर आपको बताया कि whatsapp की मैसेज को एक्सपोर्ट करके आप telegram में कैसे ले जा सकते हैं, तो telegram में चला जाएगा तो उसके बाद आप जो सोचोगे कि यहाँ पर whatsapp वाला मैसेज डिलीट हो जाएगा, तो ये डिलीट नहीं होता है, आपका whatsapp पर भी मैसेज रहेगा और telegram पर भी यहाँ पर स्टोर रहेगा। तो is video me humne आपको डिटेल पूर्वक जानकारी प्रदान करा दिया है। उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए video में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।